बिसलरी के पानी खरीद के आवत भैंसी के पियाए जाता, मनई पियत हैं, ना आवत हो तो दिन भर गोरू पटपटात हैं पानी बिना।
यहाँ के प्रधान को सोचना चाहिए, यहाँ को जो है सब लोग नेता हैं उन लोग को सोचना चाहिए ना कि इन लोग को बहू बेटी परेशान है पानी के लिए, कहाँ कहाँ घूमने टहलने जाती हैं, पानी ढोने जाती हैं। यहाँ यहाँ शादी हो गया, लोग यहाँ साल छः महीना बाहर नहीं निकलते, यहाँ तो उतारे दूसरे दिन से पानी ढो।
चुनाव के टाइम भी नहीं आते हैं, उधरे से उधरे कहीं मीटिंग करके कि हाँ गांव वाले मतलब पार्टी के नाते, मोदी योगी के नाते वोट अपना सब दे देते हैं।
नहीं मिला, अगर बाहर जहाँ से लाते हैं वहाँ भी नहीं मिला तो फिर आरो का पानी बिस्लेरी का खरीद के लाते हैं, पिलाते हैं।
ए भैया अरे कुछ सुनबा, पनिया उनिया आए कहीं चला, पनिया आए न, पनिया आए न, ऐसे कह दई है चला हम सब इतना तारे गढ़ा खान के भैया हम सब चला दिखाई दे कि पानी तबो ना मिलत हो।
इस समय हम मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के jaunpur जनपद के हौज खास गांव में। आप हमारे पिछले कवरेज में देखे होंगे कि इस गांव की एक बहुत बड़ी एक गंभीर समस्या है, वो समस्या है पानी की। ये पानी लेने के लिए तकरीबन अपने घर से एक से डेढ़ किलोमीटर दूर जाते हैं, तब जाकर ये पानी इनको मिल पाता है। करोड़ों रुपए लगा लगाकर करोड़ों रुपए की लागत से टंकी बनी और पूरे गांव में पानी की सप्लाई के लिए पाइपें बिछाई गई, टोटियां लगाई गई, लेकिन साहब कुछ दिन के लिए सिर्फ पानी आया, उसके बाद ये लोग फिर इन लोगों की वही हालत हो गई जो पहले हुआ करती थी। किसी दूसरे गांव में पानी लेने के लिए ये लोग जाया करते थे। ये लोग हैं, मैं इनसे बातचीत करूंगा और वो उन तमाम नलों को भी दिखाऊंगा जो सिर्फ नल खड़े हैं, और पानी को भी मैं टेस्ट करूंगा क्योंकि पानी ये लोग बता रहे हैं कि पूरे तरीके से खारा है। न- चाची आप ये बताइए, आप लोग के गांव में पूरा पानी का सप्लाई हो रहा है, ऐसा सरकार कह रही है कि टंकी लगवा दिए हैं और टोटी सबके घर लगवा दिए हैं, पानी आता है आप लोग?
हाँ, सबके घर तो नहीं भैया, पानी नहीं आता है। पाँच छः महीना पानी मिला, ओकरे बाद फिर पानी नहीं मिला। तो पानी गिरे कम से कम छः महीना हो गए, पानी एकदम ना मिला। तो तनी मनी कभी एक आध डब्बा मिल जात रहा चार छः महीना में, लेकिन अभी वो भी नहीं मिलत बा। बिसलरी के पानी खरीद के आवत भैंसी के पियाए जाता, मनई पियत हैं, ना आवत हो तो दिन भर गोरू पटपटात हैं पानी बिना, एकदम खारा पानी है। का कही जाए, कोनो सु कितना बार सब लोग आए पानी चीखेन, बाल्टी ले फोटो भी खींचन, कोई सुनवाई नहीं है। अब का कही जाए, पानी बदे सब कुछ रह के खाली पानी बदे आदमी परेशान है। हाँ, अगर रिश्तेदार आए गए तो बिस्कुट मिठाई मिल जाएगा, लेकिन पानी नहीं मिलेगा। हाँ, बहुत समस्या है, लेकिन सुनवाई कुछ नहीं है। एकरे लिए कुछ आप लोग को करना ज़रूरी है भाई।
चलिए बिल्कुल, हम तो आवाज़ उठाएंगे, हमारा ये कर्तव्य है कि हम आवाज़ उठाएंगे और कोशिश करेंगे उन जिम्मेदारों तक हमारी बात पहुंचे तो इन गांवों की समस्या को समाधान करें। एक चीज़ और आप लोगों के मन में आता होगा, मुझे लगता है कि अगर लोगों को पता चल जाएगा, जैसे हम ही लोग, हम लोगों को पता चल जाएगा तो इस गांव में तो शादी नहीं कोई करेगा, कौन अपनी बेटी को भेजेगा कि उसकी बिटिया आएगी दुल्हन बन के तो वो जाएगी पानी लाने।
अब अब ऐसा है कि लड़कियां सुंदर देख के तो लोग शादी कर देते हैं, लेकिन जब बहू आती हैं पानी नहीं पाती, साबुन लगाने के लिए गाली देती हैं, मेरे माँ बाप लिया के झोंक दिए झोंक दिए।
बताइए।
लेकिन अब का कह जाए समस्या के लिए, अब एक समस्या आप लोग के दूर करना पड़े भाई। इतना पैसा लगा के आप मकान बनवा लिए, टंकी रख लिए, सब कुछ कर लिए, लेकिन पानी के लिए आदमी परेशान है। अब मेरा तो पैर दुख रहा है, कहाँ जाए पानी बदे।
सब तो जी।
ये ये हालात हैं। और एक एक नल यहाँ पर खड़ा है, आइए मैं नल को चलाता हूँ। हमारे मित्र हैं आलोक दुबे जी, मैं चाहूँगा कि भैया थोड़ा सा आप पानी चलाइए और मैं पानी का टेस्ट करूँ, क्योंकि ये पानी चलता नहीं, ये अभी कुछ लगता है किसी ने चलाया है लेकिन ये पानी चलता ही नहीं बिल्कुल। ये देखिए पानी का जो कलर है पूरे तरीके से गंदा है और ये बिल्कुल ये जो पानी निकल रहा है बिल्कुल खारा है। जिस तरीके से अगर ज़रूरतें पड़ती हैं, डॉक्टर बताते हैं कि नम पानी में नमक मिलाकर पीजिए, खांसी वगैरह आती है, तो अगर मुझे लगता है कि शायद खांसी वासी आती होगी तो ये पानी पी सकते हैं, इसको आपका खांसी ठीक हो जाएगा, खराश है गले में तो वो ठीक हो जाएगा। लेकिन ये भी है कि वो ठीक हो जाएगा बट और बीमारी भी और हो जाएगी। अच्छा वहाँ भी नल है, आइए आइए दिखा देते हैं। हाँ बिल्कुल, ये जो इस गांव में पूरे हौज खास गांव में जो नल लगे हैं सारे वो नल बगैर काम के हैं, बिना काम के हैं वो। इन्हें पानी लाना बाहर से ही है और ये यहाँ तक खुद पीने के लिए भी लाते हैं बाहर से और जानवरों को भी पिलाने के लिए बाहर से लाते हैं। और अब तक इनको कई सालों से समस्याएं चली आ रही हैं और इन समस्याओं के लिए तमाम अब तक कई जिलाधिकारी भी आ चुके होंगे, जिलाधिकारी समय भी jaunpur के बदल चुके हैं, शायद अब तक के जो जिलाधिकारी नहीं कर पाए, अब उम्मीद है कि शायद ये जो नए जिलाधिकारी आए हैं महोदय जी, ये इन लोगों की समस्याएं सुनेंगे।
यही
ये देख लीजिए, ये इस पानी को जानवर पीते हैं।
नहीं, अभी आपके सामने रख रहा हूँ, जानवर के सामने देखिए।
चलिए ये देखिए, ये बिल्कुल ये पानी जानवर के पास रखेंगे, देखते हैं ये पानी पीता है। रखिए इसको पानी आप। हम्म, वो लगता है प्यासी नहीं है।
वो नहीं पिए, प्यासी नहीं, वो इतना आदमी देख रही है,
हाँ अच्छा, इसको प, इसको पता है क्या कि ये पानी वही वाला है?
वो दूर से उसको पता चल जाता है, दूर से पता, वो तुरंत बाल्टी को ऐसे मार देगी, गिर जाएगा पानी।
हाँ हाँ, तो इनके लिए भी आप पानी बाहर से ही लाते हैं।
हाँ, बाहर से ढोके लाते हैं, नहीं मिला अगर बाहर जहाँ से लाते हैं वहाँ भी नहीं मिला तो फिर आरो का पानी बिस्लेरी का खरीद के लाते हैं, पिलाते हैं।
हाँ हाँ, ये स्थिति। अच्छा, टोटी आपके घर भी लगी है?
ये सामने टोटी है।
हाँ ये देखिए, आइए आइए भैया, टोटी हम दिखाते हैं। ये जो टोटी लगी है ना साहब, ये सिर्फ टोटी नाम की लगी है, ये पाइप फैला दिए हैं पूरे गांव में, करोड़ों रुपए की लागत, करोड़ों रुपए बर्बाद कर दिए इस तरीके से, फेंक दिए, मिट्टी में मिला दिए। यही मिट्टी में मिला है, मिट्टी में मिला है, कुछ हिस्सा दिख रहा है और ये हिस्सा जो दिख रहा है ये बगैर काम का है। ये देख लीजिए, ये देखिए, ये कभी ये पानी इसमें आता ही नहीं साहब। कुछ दिन तक पानी आया था जब टंकी लगी थी, उसके बाद पानी लोगों को नहीं मिला। ये सिर्फ ऐसे इसी तरीके से नुमाइशी लगी हुई है कि आप इसको सिर्फ देखिए बस, आपको पानी नहीं मिलेगा। ये हालात है, बद से बदतर स्थिति है jaunpur के हौज खास गांव की, कि क्या स्थिति बन चुकी है कि यहाँ पर पानी कितनी समस्या है। सोचिए, जीवन के लिए सबसे बड़ी जो ज़रूरी चीज़ होती है वो पानी होती है। हमें सबसे पहले पानी चाहिए, उसके बाद फिर भोजन। ये भी देख लीजिए, ये कि अभी भैया पाइप लगी हुई है और ये देखिए, इसको बंद करके रखे हैं ये लोग कि कहीं भैया पानी ना आ जाए, लेकिन पानी नहीं आएगा, ये पानी आइबे नहीं करेगा, बिल्कुल नहीं आएगा, क्योंकि कई महीनों से ही पानी इस तरीके से बंद पड़ा है। ये स्थिति है कि करोड़ों रुपए की लागत लगाकर इस गांव में इस तरीके का इन्हें लालच दिया गया कि आपको पानी मिलेगा, लेकिन साहब इनको पानी नहीं मिल रहा है। अभी वही स्थिति है जो कई सालों से इनकी स्थिति वो आगे से चली आ रही है, वही स्थिति इनके लिए इनकी बनी है। इनकी समस्याओं पर काम नहीं किया जा रहा है और जब चुनाव का वक्त आता है तो नेता इनके गांव में टैंकर से पानी भिजवाते हैं। वोट लेने के बाद आ, फिर वही काम इनका शुरू हो जाता है, फिर वो गायब हो जाते हैं और ये फिर पानी की तलाश में निकल जाते हैं दूसरे गांव में पानी लाने के लिए। यहाँ के जो जानवर हैं ना, वो भी साहब यहाँ बिस्लेरी पीते हैं पानी, क्योंकि पानी गंदा है। ये पानी खरीद कर लाएंगे, ढूंढ कर लाएंगे, खोज कर लाएंगे कहीं दूसरे गांव से जाकर, तब जाकर इनको पानी मिलेगा। जो खरीद कर पानी पीते हैं वो खुद पीते हैं, जानवरों को पिलाते हैं। भैया अब ये तो जानवरों का सौभाग्य है कि इनको बिस्लेरी पीने के लिए मिल रहा है, लेकिन ये इन, इस गांव वालों का दुर्भाग्य है कि इन लोगों को इस तरीके से पानी मिल रहा है। क्यों चाचा, पानी की समस्या बहुत है आपके गांव में?
तकरीबन एक साल से पानी नहीं आ रहा हमारे गांव में। हम तो करीब एक किलोमीटर दूर से पानी लेके आते हैं।
हम्म,
अभी लेके आए भी अगर मिले तो दो मिनट पहले तो साइकिल से ढो के लेके गए हैं।
साइकिल से ढोकर ला रहे हैं, मतलब ये रोज का काम।
हाँ हाँ।
आप रात में सोए और ये सोते वक्त भी आपने ये सोच रखा कि हमें सुबह में उठकर जल्दी से पानी भी लाना है।
सु सुबह उठ के ही मैं ब्रश भी नहीं करता हूँ, पहले पानी लाता हूँ। क्या करूँ मैं, प्रॉब्लम है, मजबूरियाँ हैं, पानी के लिए जाना है।
हम्म, मतलब और कोई समस्या है उस समस्या के काम नहीं करना, पहले पानी लाना है।
सबसे भाई ज़रूरी है पानी ना, जीने के लिए खाना पीना सब ज़रूरी है। पानी मेन मुद्दा हमारे गांव में है। टंकी बनी हमारे गांव के लिए, लेकिन पानी ही नहीं आया। तकरीबन एक साल हो गया है पानी नहीं आया है।
दो दो टंकी है हौज गांव को पानी सप्लाई के लिए दो दो टंकी है, लेकिन दो टंकी रहते हुए भी हौज खास गांव में जहां अति खारा पानी है वहां पानी का कनेक्शन होने के बाद पानी नहीं दो साल से आ रहा है।
दो दो टंकी है। हाँ,
दो हज़ार सत्रह से कनेक्शन है, पानी आ रहा था। अब मतलब इतनी धांधली है कि सरकार न सुने न मतलब सांसद विधायक सुने, और प्रशासन अधिकारी को सूचना दीजिए तो सिर्फ आदेश कर देते हैं, आज तक कोई जांच भी नहीं करने आता स्थलीय निरीक्षण।
चुनाव के टाइम में तो आते होंगे ज़रूर आपके गांव में नेता लोग।
हाँ, चुनाव चुनाव के टाइम भी नहीं आते हैं, उधरे सुधरे कहीं मीटिंग करके कि हाँ गांव वाले मतलब पार्टी के नाते मोदी योगी के नाते वोट अपना सब दे देते हैं।
हम्म
और आज तक चार साल बीत गया, अभी सांसद कभी इस गांव में नहीं आए।
नहीं आया है।
हम्म
शहीद ग्राम है, हर वर्ष मेला लगता है, कभी शहीद स्मारक स्थल पे नहीं आए, शहीदों को नमन करने नहीं आए यहाँ के सांसद।
बिल्कुल, जो शहीदों के सम्मान के लिए नहीं आ सकता वो इन लोगों का क्या सम्मान करेगा। इन लोगों का सम्मान तब तक करेगा जब तक उसको वोट लेना है। एक टैंकर पानी भिजवा देगा, उसके बाद वोट लेगा। क्यों चाची?
देता जहाँ जीत गए तहाँ पानी हम पानी आ जाए, बाकी जहाँ भैया वोट लें तहाँ तोहरे घरे देखाबन करही, रास्ते में लिही कतहूँ इधर इधर से जइहीं, इहर मुँह करही, इहो ए भैया अरे कुछ सुनबा पनिया उनिया आए कहीं चला पनिया आए न पनिया आए न ऐसे कह दही चला हम सब इतना तरे गड्ढा खान के भैया हम सब चला दिखाई दे कि पानी तबो ना मिलत हो जाने।
हाँ, अच्छा, हम्म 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 ये दुर्भाग्य है कहीं ना कहीं। आप समझ लीजिए कि इन लोगों को पानी नहीं मिल रहा है। सोचिए वो स्थिति। पहली बात, उत्तर प्रदेश के jaunpur की है। ये देखिए, ये भैया पानी भर भर के ला के रखे हैं, देख लीजिए। इसी तरीके से ये ढोती हैं, ये माताएं जो हैं, बहनें हैं जो हैं, ये पानी ढोती हैं। भैया जो बहुएं यहाँ पे आती हैं ना, वो पानी ढोती हैं और अपने माँ बाप को कोसती हैं कि माँ बाप हमारे किस गांव में हमारी शादी कर दिए, ऐसे गांव में शादी कर दिए कि हमको पानी ही नहीं मिल रहा है यहाँ पर।
ऊपर टोटी रही पानी ना गिरत हल त गढ़ा खाना तब गिरे गढ़वो में ना गिरत हो जाना।
हम्म
अब का कही जाए देखा उतना दूर वहाँ बा घर बा उधर से पाइप आई बा वहाँ पानी मिलत हम लोग सब रही देखा चला डिब्बा लिया लिए कुल भर भर रख ले जाना।
चलिए ठीक है, इनसे हम बातचीत कर लेते हैं।
हाँ।
थोड़ा सा इधर इधर हो जाइए आप। आपकी शादी कब हुई थी?
सन दो हज़ार नौ में।
2009 में। पानी की समस्या कब से आप झेल रही हैं?
हम लोग तभी से झेल रहे हैं, तब से झेल रहे हैं।
तब से। अच्छा, अपने माँ बाप से आपने कभी नहीं कहा कि आपने हमारी कहाँ शादी कर दी, वहाँ पर पानी ही नहीं मिलता, हमको पानी ढोने जाना पड़ता है?
नहीं तो हम लोग का हम लोग का जब माई बाप से कहने से क्या मतलब मैं कहा उन लोग पहुँचा दें क्या हम लोग को?
नहीं, अफसोस नहीं होता कि हम हमारे माँ बाप कहाँ कर दिए?
हाँ तो हम लोग का नसीब नहीं था तो नहीं मिला और क्या हम लोग थोड़ी ना ससुराल मम्मी क्या पापा को इतना तकलीफ़ देंगे कि हमें कहाँ शादी कर दी, इतनी दिक्कत है या परेशानी है।
हम्म चलिए देखिए।
यहाँ के लोग को सोचना चाहिए, यहाँ के प्रधान को सोचना चाहिए, यहाँ को जो है सब लोग नेता हैं उन लोग को सोचना चाहिए ना कि इन लोग को बहू बेटी परेशान है पानी के लिए, कहाँ कहाँ घूमने टहलने जाती हैं, पानी ढोने जाती हैं।
हाँ
यहाँ यहाँ शादी हो गया, लोग यहाँ साल छः महीना बाहर नहीं निकलते, यहाँ तो उतारे दूसरे दिन से पानी ढो पानी ढो।
हम्म लो भैया, ये हालात है, बताइए।
ये हाल है यहाँ का।
अब महाराज लोगों इन लोगों पर हंसा जाए, ये जो जिम्मेदार अपने आप को बताते हैं, या फिर इन लोगों की समस्या देखकर रोया जाए? बताइए यार, हृदय द्रवित हो जाता है इन लोगों की समस्याएं सुनकर।
हम लोग जब से आए हैं हम लोग कभी जानते ही नहीं, हम लोग जब से आए हैं कभी जानते नहीं हैं कि हम लोग जो है यहाँ की बहू हैं, ऐसा लगता है जैसे हम लोग बेटी हैं यहाँ की पानी ढोने में।
दुल्हन है यहाँ की। हाँ हाँ
क्या करें, इतनी दिक्कत है।
बताइए, नई नई बहुएं आती हैं यहाँ पर पानी ढोती हैं, सोचिए।
हम लोग जान यहाँ के अब गांव से बाहर लोग जाते हैं पानी लाने, क्या करें, पानी की दिक्कत है तो पानी भी तो आदमी मरेगा नहीं, कहीं ना कहीं से तो जाएगा लाने।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
यहाँ बड़ी समस्या है, यहाँ एक नहीं बड़ी समस्या है, पानी पहली बात निकार नहीं है।
हम्म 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 बिल्कुल, ये देख लीजिए, पानी का निकासी भी नहीं है, क्योंकि इस गांव में अगर नाली वगैरह होगा नहीं, इस गांव के जो ग्राम प्रधान है उनको भी प-, पता नहीं वो कहाँ से पानी पी रहे हैं जनाब, उनको भी कुछ जिम्मेदारी नहीं दिखाई दे रही है।
यही।
अरे ग्राम सभा का अध्यक्ष हो, दिखना चाहिए कुछ, अपने गांव की समस्या को उठाओ, कम से कम गांव के लोगों ने जिम्मेदारी दिया है तो ऐसा तो कर सकते हो। लेकिन ग्राम सभा अध्यक्ष हो, ग्राम सभा प्रधान हो, लेकिन तुम्हें कुछ नहीं दिखाई दे रहा है अपने गांव की समस्या को। अपने गांव में रास्तों की वो किल्लत है इस गांव में कि लोग एक पतले से रास्ते से गुजरते हैं और पानी लेकर, और उस, उस रास्ते पर कितने लोग पानी लेकर गिर जाते हैं, हाथ पैर टूट जाता है, वो स्थिति आ जाती है। नहीं इस गांव में पा, पानी की समस्या है। दादी
हे देखा या गोड़ टूट गल भैया या गोड़ टूट गल।
पानी लेकर आप आ रही थी?
हाँ पानी ले रहे डब्बा।
हम्म
हाँ वहाँ से लेके आवत रहे।
दूसरे गांव से।
तो गिर गए गोड़ टूट गल ऑपरेशन भयल है।
हम्म हम्म
का करी? अब देखा ये डंडा लेके डोलत है धीरे धीरे।
देखिए यही दादी का स्थिति देख लीजिए कि दादी भी जा रही थी पानी लाने के लिए और पानी लेकर आ रही थी, इनका पैर टूट गया।
हाँ। आ तौने पर दो हजार बिल आइल है कितना देबै बिलिया?
पानी का बिल आया है, हैं?
हाँ हाँ पानी औता न बा।
अब देखिए इनको पानी नहीं दिया जा रहा है, इनको बिल दिया जा रहा है।
आज तीन साल से पानी नहीं आवत है।
हाँ बताइए, पानी भैया इनको नहीं मिल रहा है, इनको बिल दिया जा रहा है बगैर पानी के।
कैसे देवाई बता। डाले पर से डब्बा गिर गया डाले पर से झंडा गए हमारे
अब देखिए यही स्थिति है। क्यों भाई साहब, बिल आ गया है आप लोगों का पानी का?
बिल आ गया है बिल आ गया है।
हाँ क्यों भैया बिल आ गया है?
बिल आ गया है दो हज़ार रुपये।
कितना बिल आया है आपका? हाँ हाँ
पानी नहीं आ रहा है, बिल आ रहा है।
अच्छा, बिल लेने के लिए कोई आया था ही बताइए।
आए थे बिल लेके आए थे बोले सरकारी है देना पड़ेगा।
हाँ
आप पानी गिरे चाहे मत गिरे कनेक्शन नहीं है तो पानी बिल देना पड़ेगा।
तो भैया ये दादागिरी है, ये ज़बरदस्ती है, ये देखिए बताइए। तो कहीं ना कहीं गुलामों की तरह से जिस तरीके से जब गुलामी हमारा देश झेल रहा था तो जिस तरीके दबाव बनाकर ज़बरदस्ती कुछ लिया जाता था, उसी तरीके से इनसे सुविधा मत दो, इनसे ज़बरदस्ती कर लो, इनसे टैक्स लो, इनसे पैसे लो, वो स्थिति है। देख लीजिए, बताइए क्या कल्पना किया जाए इस हिंदुस्तान में रहकर इस तरीके के हालात हो जाएंगे, ये शायद लोगों ने सोचा नहीं होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, ये आप देख लीजिए क्या स्थिति है आपके उत्तर प्रदेश के jaunpur जनपद की हौज खास गांव की। और तमाम मुझे लगता है कि ऐसे कई गांव होंगे जिन गांवों में ये समस्या है, लेकिन मेरी नज़र में पहली बार ये समस्या पड़ी और मुझे याद आ गया क्योंकि मैं मुंबई जा चुका हूँ। मुझे याद आया जिस तरीके से लोग तीन बजे उठकर पानी के लिए लाइन लगाते हैं, वही स्थिति इस गांव में हो चुकी है। मैंने कभी सोचा नहीं था कि कभी हमारे उत्तर प्रदेश में भी ऐसी तस्वीरें देखने को मिलेंगी, लेकिन ये तस्वीरें देखने के बाद, लोगों से बातचीत करने के बाद कहीं ना कहीं आत्मा दुखी हो जाती है, हृदय द्रवित हो जाता है कि यार बताइए इन लोगों की समस्या है और इन लोगों की समस्याओं पर काम नहीं किया जाता है। नेताजी चुनाव के टाइम में टैंकर भिजवाते हैं और ये लोग पानी जब ढोने के चक्कर में इन लोग हाथ पैर तोड़ लेते हैं, वो स्थिति बनी है।
ऑपरेशन भयल हड्डी टूट गई ला।
अच्छा, पूरा हड्डी टूट गई थी दादी आपका?
हाँ दिखाऊ दे।
हाँ नहीं नहीं दिखाइए मत, आप हड्डी टूट गया था आप बता रही हैं तो ऑपरेशन हुआ तब जाके आपका।
हाँ। हाँ एक हर से भयल एक हर से गिर गए पानी डब्बा अंदर गिर गए हम गिर गए डाँड़े पर।
हम्म
का करी पानी लेके आवत रहे।
बिल्कुल, इस गांव की बद से बदतर स्थिति है पानी के लिए, रास्ते के लिए, नाली के लिए। जो ग्राम सभा के प्रधान हैं, क्या नाम है प्रधान जी का चाचा?
चंदन चौहान।
चंदन चौहान।
चंदन चौहान। अगर हमारा वीडियो पहुँचे पहुँचा दीजिएगा, ठीक है? ये आप लोगों की जिम्मेदारी के प्रधान के पास पहुँचाइएगा ज़रूर हमारा वीडियो। अब प्रधान जी अपने गांव के लिए आप कुछ करिए, ठीक है? और नहीं तो मैं कह के जा रहा हूँ, ये लोग आपको फिर मौका नहीं देंगे, ठीक है?
प्रधान जी फोन ना उठौतन गांव वालन का
ये समझ लीजिए आप। क्या करें, फ़ोन नहीं उठाते गांव के?
ये गाँव वालन को फ़ोन ना उठावत चंदनवा चंदनवा आवत तो हम पहले मारी।
फोन नहीं उठाते, कभी आते नहीं जब से हुए।
हाँ
हाँ चंदनवा आवत हम पहले मारी।
फोन ना उठौते नहीं,
हाँ
दिखाई ना देत हो।
छः छः महीना से हमारा फोन नहीं उठा रहे हैं।
ये बताइए, ये समझ लीजिए इन लोगों के अंदर कितना आक्रोश है प्रधान आपके प्रति, सोच लीजिए।
अरे जब से वोट पाए तब से यहाँ देखा।
ए भैया आवाज़ दिखाई कितने तरह तब पानी तबो ना मिठावा तो दिखाई।
हम्म हम्म
हमले इतना पानी बिना परेशान है ही नहीं तब पानी आखिर बताओ कहाँ से पी जाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
वो देखा हुआ जो रूम दिखात ना वहाँ से ढोई ढोई लिया सब रहे देखा लिया कुल भर के रखे हैं।
हाँ हाँ।
जात रहे फिर सवेरे रिश्तेदारी जात रहे हमके भर लेने लड़किया का पी हूँ।
अच्छा, सवेरे आप पानी लेके आई हैं। हाँ बताइए, देखिए इनको सबसे पहले पानी दिखता है कि भैया सब सारा काम छोड़कर पहले पानी लाओ।
देखा देखा ये देखा यह कुल कनेक्शन कबो पानी एमन अइबत ना ना देखा ओकरे बाद ना देखा
इसमें कभी पानी नहीं आया ना। ये सब देखिए भैया, करोड़ों रुपए माटी में मिला दिया गया, इस तरीके से बर्बाद कर दिया गया पानी के नाम पर।
है देखा तना तरे गड़हा खनल तबो ना गिरत हो देखत है इभा की ई नीचवा गिरे तबो कोनो चीज बर्तन रोप के भर भर के डिब्बा उब्बा में भराए पिए के काम दे तबो ना पनिया मन गिरत हो का कही जाए तब।
हाँ बिल्कुल, ये लोग सोचे कि भाई शायद ऊंचा होगा, पानी नहीं आ पा रहा।
हाँ हाँ नहीं आवत बाटे
ये लोग फिर खड्डा खोदते हैं और खड्डा खोदने के बाद भी इन्हें पानी नहीं मिलता।
पानी कतो ना ना एकदम ना ऐसे मुँह से खींचबा ना एकदम कतो पानी नहीं।
ये देखिए साहब, देख लीजिए, ये स्थिति है इस गांव की।